हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है हमारे Vacancy Era Education में। आज हम बड़ी खुशखबरी आपको देने वाले हैं और बड़ी भर्ती आप लोगों के सामने आ चुकी है और ये खासकर बिहार के स्टूडेंटों के लिए अच्छी खबर है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिहार पुलिस में नौकरी करना चाहते हैं तो दोस्तों कांस्टेबलों की 8000 से अधिक यानी कि 8000 से अधिक पदों पे वैकेंसी अपडेट हो चुकी है, जिसमें दोस्तों इसमें Bihar fireman service, jail home guard, Bihar home guard ऐसी कई पोस्टें हैं जिन पे आप लोग आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरी जानकारी दूंगा। इसमें एग्जाम सिलेबस की हम बात करेंगे, इसकी फिजिकल की हम बात करेंगे, आवेदन कब से शुरू होने वाला होने वाला है उसकी हम बात करेंगे। सभी विद्यार्थियों को अच्छी खबर हम देने वाले हैं। देखिएगा दोस्तों, 11/11/2020 यानी कि 11 नवंबर को इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, साथ में इसका एग्जाम सिलेबस भी जारी हो चुका है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को। जो विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कीजिएगा, आने वाले हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती सरदार पटेल भवन, जो इसका ऑफिशियल एड्रेस है पटना, वहाँ का एड्रेस इसमें दिया हुआ है। ये देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन प्राप्त अंतिम तिथि 14/12 यानी कि 14 दिसंबर तक आपको उसको जमा करवाना होगा। सिपाही के रिक्त पदों के लिए पुरुष एवं महिला उम्मीदवार सीधी नियुक्ति चयनित की जाएगी। बिहार पुलिस, बिहार सैन्य पुलिस और विशेष इंडियन रिसर्च फोर्स वाइज के अकॉर्डिंग 21,700 से अधिक तक आपको सैलरी मिलने वाली है। पोस्ट संख्या 8415 पोस्ट इसमें दी हुई है। आपको यहाँ पे सीधा हम ले चल गए, पोस्टों की बात हो चुकी है। I hope कि आपको पोस्ट क्लियर हो चुकी होगी और 14 दिसंबर से पहले आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको बता दें 13 नवंबर से आवेदन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। ये देखिएगा। अब आगे हम बात करें जिसमें आप लोग ऑनलाइन तरीके से जमा करवा सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चंस की बात करें तो यहाँ पे करीबन 10वीं 12वीं के पैटर्न के अनुसार 100 क्वेश्चन होंगे और 100 प्रश्नों का उत्तर आपको देना होगा। उसके अनुसार आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि तीस परसेंट तीस पैंतीस प्रतिशत आरक्षण के अनुसार आपको इसमें पासिंग करना होगा। आगे देखिएगा, सातवें नंबर के कॉलम में कितने क्वेश्चंस आएंगे। आठवें नंबर के कॉलम में लिखा हुआ है कि लिखित परीक्षा में 30% कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता के लिए असफल घोषित कर दिया जाएगा। अगर आप 100 क्वेश्चन सही में से 30 क्वेश्चन लाते हैं तो आप उसमें पास नहीं होंगे, आपको मैक्सिमम 30% से अधिक ज़्यादा क्वेश्चंस करने होंगे। आगे देखिएगा, परीक्षा जो लिखित परीक्षा होगी उसके बारे में हम बात करें तो लिखित परीक्षा प्राप्त अंकों के आधार पर और विज्ञापन रिक्त आरक्षण के कट ऑफ के अनुसार 5 गुना प्रत्येक कोटि के अभ्यर्थियों को चयनित किया जाएगा, यानी कि एक पोस्ट पे 5 लोगों को पास किया जाएगा।
यानी कि दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं और आपको बता दें कि 50 परसेंट से अधिक तक आप क्वेश्चन करेंगे तो आपको सारे यानी कि फिजिकल के लिए इनवाइट किया जाएगा। लिखित परीक्षा के आधार पर पात्र उम्मीदवार निर्धारित अनुपात शारीरिक दस्तावेज परीक्षा में बुलाया जाएगा। अभ्यर्थी शारीरिक दस्तावेजों के अनुसार इसमें सफल होगा और इसमें ऊंची कूद, दौड़, ऊंची कूद और गोला फेंक की इसमें फिजिकल होगी। तो यानी कि सिपाही के पद के लिए आवेदन करने के लिए भारत के सभी नागरिक अनिवार्य हैं। तो दोस्तों ये क्लियर हो चुका होगा। इसमें भारत के सभी नागरिकों के लिए अच्छी खबर है। ये ऑल इंडियन वैकेंसी, ऐसा नहीं है कि बिहार के ही अब आवेदन कर सकते हैं। अगर आप दसवीं बारहवीं के साथ पास हैं, भारत के अलग अलग कोने से रहने वाले विद्यार्थी हैं, हिंदी इंग्लिश आती है, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा 18 से 25, 18 से 27 और 18 से 28 वर्ष तक के ही विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऊंचाई की बात करें एक सौ पैंसठ के आसपास है और पुरुषों की बात करें न्यूनतम एस सी एस टी अन्य पिछड़ा वर्गों की 160 के आसपास है। इसी दौरान हम बात करें महिलाओं की तो दोस्तों यहाँ पे महिलाओं के बारे में पचपन के आसपास दी हुई है। इसी दौरान आगे देखिएगा इसमें अलग और जानकारी ये I think आपको ये शारीरिक के बारे में पता चल गया होगा, कितनी दौड़ होगी, क्या होगी, इसकी हाइट कितनी होगी, इसमें जंप कितनी होगी, यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ है। अन्य पिछड़ा वर्ग एटी वन और फुलाव एटी सिक्स के आसपास होगा। अनुसूचित जाति के लिए बात करें तो यहाँ पे सेवेंटी नाइन के आसपास होगा, फुलाव एटी फोर के आसपास होगा। तो यानी कि दोस्तों ऐसा कह सकते हैं कि S C S T category को यहाँ पर पूरा रिजर्वेशन मिलने वाला है। वजन के अनुसार 48 किलो वजन होना जरूरी है। दसवीं पास, दसवीं पास वाले अभ्यर्थी ही इसमें आवेदन करेंगे। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो दोस्तों दो परसेंट होगा, एक अंक नेगेटिव होगा, यानी कि नेगेटिव मार्किंग इसमें होने वाली है। ओ एम आर सी यानी कि ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा। नवंबर पर्सन परीक्षा के अनुसार अनुच्छेद लिखित जो आपके सिग्नेचर है, आपकी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए और उसके अकॉर्डिंग आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों ये पूरा विवरण है, करीबन पंद्रह पेज का नोटिफिकेशन है। यहाँ पे देखिएगा इसमें दौड़ की बात करें तो दोस्तों आप एक पॉइंट छः किलोमीटर की छः मिनट में दूरी तय करनी होगी। मिनट के से कम करने के पचास अंक मिलेंगे, पाँच मिनट में बीस सेकंड में करने के लिए चालीस अंक मिलेंगे, बीस सेकंड से छः सेकंड में करने के लिए आपको तीस अंक मिलेंगे, यानी कि इसके अंक भी निर्धारित किए हुए हैं। तो दोस्तों ये इसका पूरा सिलेबस है और ये इसकी पूरी जानकारी है। अगर आपको इसकी पूरी जानकारी देखनी है वो भी आप देख सकते हैं। मैं इसके सिलेबस की बात करूं या फिर इसके पैटर्न्स की बात करें, एग्जाम पैटर्न के अंदर क्या होएगा, जैसे कि हिंदी की बात करें तो सबसे पहले हिंदी आपको रटनी होगी, यानी कि पढ़ाई हिंदी में करनी होगी। फिर हम बात करें बाघ के, के अंदर यहाँ पे हिंदी के कुछ चैप्टर्स दिए हुए हैं जो राइटर्स हैं उनके। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में भी इसमें क्वेश्चंस होंगे। और नेक्स्ट मैथ की बात करें तो यहाँ पे अनुक्रमांक सूची, गणित, मैथ वगैरह जो भी है, त्रिकोणमिति वगैरह सारे नियम यहाँ पे दिए हुए हैं। सामान्य ज्ञान की बात करें तो दोस्तों हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, बायोलॉजी वगैरह यहाँ पे दी हुई है, यानी कि आपको करंट अफेयर के क्वेश्चन भी इंक्लूड किए जाएंगे। तो दोस्तों ये भूगोल से लेके सारी जानकारी इसमें दी हुई है। करीबन ये चौदह से उनतीस पेज का नोटिफिकेशन है। आपको बता दें कि इस नोटिफिकेशन में पूरी अपडेट मिली हुई है। अगर आपको इसी से रिलेटेड पूरी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप हमें कमेंट में लिखें, मैंने पूरी जानकारी आपको दे दी गई है। आपको फिर से दूँ, दसवीं और बारहवीं पास वाले अभ्यर्थी आवेदन करेंगे। कांस्टेबलों की भर्ती है, आठ हज़ार से अधिक तक पोस्टें इसमें दी हुई है। पहली बात क्लियर हो चुकी होगी। सेकंड बात करें तो इसमें सौ क्वेश्चंस का पेपर होगा। आपको बता दें कि जब आप आवेदन करेंगे इक्कीस दिन बाद, यानी कि जनवरी में इसकी एग्जाम होना तय है, ऐसा कहा जा रहा है। इसी दौरान आगे बात करें, इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, ओ एम आर सी से आपका एग्जाम होगा। इसमें पाँच गुना पास किए जाएंगे। आपको मैक्सिमम तीस प्रतिशत से अधिक तक नंबर लाने होंगे, तभी आप इसमें नौकरी कर पाएंगे, तभी आप इसमें पास हो पाएंगे। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। आवेदन कीजिए तेरह से चौदह दिसंबर तक, और फिर भी आपको किसी प्रकार का सवाल जवाब हो तो कमेंट में लिखिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।